आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक जटपट पहुँचाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान यूक्रेन और रशिया के बीच चल रही यूद का असर अब साफ दिखाई देने लगा है इस यूद के असर से कई चीजें इसलिए महंगी होने लगी हैं क्योंकि उनका आयात बादित हुआ है अगर बजार में किसी चीज की जादा मांग हो, लेकिन देश में वो उतनी मातरा में उपलब्द ना हो तो आयात कर उस चीज की मांग को पूरी की जाती है और महंगाई कंट्रोल में लाई जाती है लेकिन युद की स्थीती में इस डिमांड सप्लाई चेन पर असर पड़ने से सोयबीन महंगी हो गई है इससे किसानों को तो फैदा हुआ क्योंकि उन्हें अपने उत्पाद का सही दाम मिल पा रहा है लेकिन शहरों में इसका बुरा असर दिखाई देने लगा है सोयबीन महंगा होने से महराष्ट्र समेत देश भर में खाद तेल महंगे हो गई है कुछ महीने पहले 6,000 रुपे प्रती कुइंटल मिलने वाले सोयबीन अब 7,500 रुपे कुइंटल तक मिल रहे है महराष्ट के वाशिम बाजार समीती में किसान बड़ी हुई कीमत का फैदा उठाने के लिए बड़ी तादाद में पहुँच रहे है और तेजी से अपनी सोयबीन बेच भी रहे है रशिया यूकरेन युद की वज़ा से रशिया से आने वाले सनफलावर तेल की आवक भी रुख गई है इसका परिणाम बजार में दिखाई दे रहा है बे मौसम वर्सात की वज़ा से देश में सोयबीन की पैदावार काफी कम हुई है जो पैदावार हुई वो अच्छे स्तर की पैदावार नहीं थी इस पर युद की वज़ा से आयाद भी कम हो गया है इसलिए खादे तेल के दाम में इसका असर हुआ किसान खादे तेल की कीमतों को बढ़ोतरी के अनुपात में अपने उतपाद के दाम में और बढ़ोतरी करना चार है है माराश के वाशिम बजा समीती के वैपारियों के मताबिक युद के संकट की वज़ा से सोयबीन की दर लगातार बढ़ती जा रही है भारत में सोयबीन तेल मुख्य रूप से अर्जंटीना और ब्राजील से आयात किया जाता है और संफलावर यूक्रेन, रशिया और अर्जंटीना से मंगवाया जाता है लेकिन युद छिडने की वज़ा से इन दोनों देशों के आयात पर असर पड़ा है इस युद की वज़ा से ब्लैक सी से होकर आने वाला माल रुख गया है इससे खाद तेलों के दामों में 40 फीजदी की बढ़ोतरी हुई है भीड़ कोट, मार्केट टाइम्स, टीवी टाक्स जुड़ी परिशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरन तैयार करने तक बिग ब्लैस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान